2020 का विधानसभा चुनाव तो आपको याद होगा, जिस तरीके से chirag paswan ने चुनाव लड़ करके nitishkumar की पार्टी को तीसरे नंबर की पार्टी बनाई थी। ठीक उसी तरह जिस तरीके से 2024 में लोकसभा चुनाव होने वाले हैं और कुछ पार्टी ऐसे हैं जो अकेले लड़ना चाहते हैं, ना उनको NDA भाव दे रही है ना INDIA भाव दे रही है, तो ऐसे में किसे नुकसान पहुंचाया जा सकता है। जिस तरीके से chirag paswan ने लड़ करके nitishkumar को नुकसान पहुंचाया था, nitishkumar की पार्टी को तीसरे नंबर की पार्टी बनाई थी, तो अब जो कुछ पार्टी ऐसी हैं, कौन है वो पार्टी, हम बात करते हैं। सर, कौन ऐसी पार्टी है जो कि अब चुनाव लड़ना चाहती है chirag paswan की तर्ज पर, जिस तरीके से chirag paswan ने इलेक्शन लड़के nitishkumar की पार्टी को तीसरे नंबर की पार्टी बनाई, तो अगर वो लोग इलेक्शन लड़ते हैं तो क्या किससे नुकसान होगा, क्या NDA को नुकसान होगा, क्या INDIA को नुकसान होगा, कौन से, पहले तो हम वो जानने की कोशिश करेंगे कि सर किस पार्टी कौन सी है।
देखिए, INDIA जो नया अलायंस बना है उसमें 28 दल हैं और NDA जो पहले से ही बना हुआ है उसमें फ़िलहाल 38 दल हैं।
जी। हम्म। जी।
लेकिन 28 और 38 के अलावा भी कई ऐसे क्षेत्रीय दल हैं जो प्रभाव रखते हैं, लेकिन उन्हें ना INDIA ने तवज्जो दी है, ना भाव दिया है, ना NDA ने।
जी।
वो सब लोग जिन जिन को भाव नहीं मिला है वो सब लोग अब एक साथ मिलना चाहते हैं।
जी।
यानी कि जिस तरीके से 2020 में थर्ड फ्रंट बना करके विधा-, बिहार विधानसभा चुनाव लड़ा गया था और उसका फ़ायदा भी मिला था, उस अलायंस का नाम था ग्रैंड डेमोक्रेटिक सेकुलर फ्रंट।
हम्म। जी। सेक्युलर फ्रंट।
इनमें जो दल थे उसमें मायावती की पार्टी थी, उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी थी RLSP, उसके बाद पप्पू यादव की पार्टी थी, ओवैसी की पार्टी थी।
जी। हम्म। जी।
ये, ये सारे लोग थे जिन्होंने चुनाव लड़ा था 2020 में साथ मिलकर के।
जी।
लेकिन उस उम्मीद, उम्मीद के मुताबिक उपेंद्र कुशवाहा को मुख्यमंत्री प्रोजेक्ट किया गया था। उम्मीद के मुताबिक तो सफलता नहीं मिली, लेकिन कई जगह उन्होंने ठीक वैसे ही जैसे chirag paswan ने अकेले लड़ करके जेडीयू को टारगेट किया था, नुकसान पहुंचाया था, ठीक उस तरीके से इन तीनों दलों के नेता ने, तीनों दलों ने कई ऐसे विधानसभा, अ, सीट है जहां पर अपने कंपटीटर जो भी जीतने वाले थे या हारने वाले थे, वो जीतने में भी और हराने में भी अहम भूमिका निभाई थी।
हम्म। जी। जी। जी।
और स-, अब चूंकि पहले तीन दल थे, अब इसमें और ऐड ऑन होने वाले हैं, यानी मुकेश सहनी भी शामिल होने वाले हैं, चूँकि उनको भी अभी तक कहीं से बुलावा नहीं आया है।
जी। हाँ।
इसके अलावा पप्पू यादव भी उस फ्रंट में शामिल होने जा रहे हैं, ऐसी बातें चल रही है और ऐसा मुकेश सहनी की पार्टी की तरफ से भी कहा जा रहा है,
हाँ।
और पप्पू यादव की पार्टी की तरफ से भी कहा जा रहा है कि हम लोग ऐसे राजनेताओं को, ऐसे दलों को एक मंच पर लाने की कोशिश कर रहे हैं, बातचीत चल रही है और चुनाव में हम लोग 2023 का जो लोकसभा चुनाव होने वाला है उसमें हम लोग साथ मिलकर लड़ सकते हैं।
हम्म।
तो बिहार के नज़रिए से देखें तो इसमें मुकेश सहनी भी प्रभावी हैं, निषाद समाज की राजनीति करते हैं वो।
जी। हम्म।
पप्पू यादव यूथ में अच्छे खासे लोकप्रिय हैं वो, इससे इनकार नहीं किया जा सकता है। कोसी और सीमांचल के इलाके में उनका अच्छा खासा प्रभाव है।
जी।
पूर्णिया से वो कई बार जीत चुके हैं, सुपौल से उनकी पत्नी जीत जीत चुकी हैं, मधेपुरा से भी वो लास्ट टाइम इससे पहले के पहले लोकसभा चुनाव में जीत चुके हैं। ओवैसी की पार्टी ने किस तरीके से सीमांचल में 20 सीटों पर अपने उम्मीदवार खड़े किए थे 2020 में, उनमें से पाँच सीटें उन्होंने निकाला था।
जी। जी।
तब आरएलएसपी, हाँ, हालांकि चार सीट, चार विधायक बाद में चले गए थे आरजेडी में, लेकिन आरजेडी की कमर तोड़ दी थी उस समय।
और अब सात सीटें में। जी। हम्म।
चूँकि माई समीकरण यानी मुस्लिम यादव वोट राजद का परंपरागत वोटर माना जाता रहा, उसमें सेंध लगा दी थी।
जी।
आरएलएसपी के उपेंद्र कुशवाहा ने भी कुशवाहा समाज का वोट लाया था और नीतीश कुमार को भी इनडायरेक्टली प्रभावित किया था, उनके वोटों को का गणित बिगाड़ा था जिस तरह से chirag paswan ने, यानी चिराग।
तो सर यहाँ पे नुकसान किसे होता दिख रहा है? chirag paswan ने तो जेडीयू को निशाने पर ले लिया था, तो यहाँ पे अगर हम बात कर लेते हैं सर पप्पू यादव की, तो वो भी कहते हैं कि 12 लोकसभा सीटें ऐसी हैं जहाँ पर वो उम्मीदवार को खड़े कर सकते हैं और 100 विधानसभा सीटों पर वो जीत भी कर सकते हैं। और कहीं ना कहीं वो किसी ए, आ, नाम भी लेते हैं ज़िले का कि जैसे पूर्णिया, मधेपुरा, सुपौल, अररिया, इन सब ज़िलों में वो कहते हैं कि उनका काफ़ी दबदबा है, वो इलेक्शन अगर खड़े होते हैं तो वो जीत सकते हैं। तो ऐसे में नुकसान किससे पहुँचता हुआ दिख रहा है?
देखिए, अब जहाँ पे जिस इलाके में जो दल ताकतवर है और उसके अलावा जो सीटिंग है, जाहिर तौर पर जो सीटिंग है सीटें जिसके, और वहाँ पे ये लोग लड़ते हैं तो उसको प्रभावित करेगा ये लोग।
जी। हम्म। हम्म।
जैसे कि पप्पू यादव ने कहा कि वो पूर्णिया, मधेपुरा, सुपौल, अररिया जैसी पार्लियामेंट सीट पर जीत का मादा रखते हैं, या जीत नहीं सकते हैं तो कम से कम हराने का मादा ज़रूर रखते हैं।
जी। हम्म। जी।
उसी तरीके से वीआईपी सुप्रीमो मुकेश सहनी लगातार ये कहते आ रहे हैं कि 60 सीटों पर वो हरा सकते हैं, 60 सीटों पर किसी को जिता सकते हैं। 134 सीटें 543 में उन्होंने फाइंड आउट किया है, चुना है कि ये हमारा निषाद समाज का वोट वहाँ पर निर्णायक है।
जी।
उसी तरीके से सीमांचल के इलाके में ओवैसी की पार्टी का वजूद है।
हम्म।
उसके अलावा पप्पू यादव हो गए, ओवैसी हो गए, उपेंद्र कुशवाहा का जैसे लास्ट टाइम में 2020 में था, तो इसमें मायावती की पार्टी है।
जी।
मायावती की पार्टी का कहा जाता है कि चाहे कैंडिडेट कोई भी हो, उस पार्टी का सिंबल अगर मिल जाता है तो उनका जो परंपरागत वोटर है वो जीते या हारे उससे मतलब नहीं है, उसी को वोट देते हैं। तो वो सब अगर इकट्ठा हो जाए, यानी निषाद समाज का वोट, पप्पू यादव की जो यादव बिरादरी से आते हैं तो उसमें भी ठीक ठाक प्रभाव है उनका।
हम्म।
उसके अलावा यूथ में भी लोकप्रिय हैं वो वो वोट आ जाए, मुस्लिम का ओवैसी की वजह से आ जाए, निषाद समाज का आ जाए, बहुजन समाज पार्टी का वोट आ जाए, तो एक ठीक ठाक वोट हो जाता है।
जी। हम्म।
और ये वोट एक मुश्त किसी एक प्रत्याशी को मिलता है तो जाहिर तौर पर जो सीटें जीतने वाले होंगे वो हार भी सकते हैं और जो हारने वाले होंगे वो जीत भी सकते हैं, बेशक ये लोग ना जीतें।
जी।
एक एक वोट चूँकि आमने सामने की जब लड़ाई होगी आईएनडीआई और NDA में, ऐसे में कोई तीसरा उम्मीदवार जो प्रभाव वाला होगा अगर वो वोट काटता है तो जाहिर तौर पर, और अगर एक लाइन में देखा जाए तो सबसे ज़्यादा नुकसान होने वाला है अगर इस नज़रिए से देखा जाए तो NDA को, चूँकि NDA के पास बिहार में 40 में से उनचालीस सीट है, लेकिन अगर फ़ायदा लेने की बात सोच रहा है आईएनडीआई यानी महागठबंधन, तो उसको भी नुकसान होने की बात है अगर ये लोग अकेले अपने मतलब थर्ड फ्रंट बना करके चुनाव लड़ते हैं तो।
हम्म। जी। हम्म।
जैसे सीमांचल का इलाका है, वहाँ पर वैसी का प्रभाव है और सीमांचल का इलाका आईएनडीआई के लिए मुफीद माना जा रहा है इस बार कम से कम, तो वहाँ पे इनको नुकसान पहुँचने जा रहा है। तो इसमें मैक्सिमम जो, जो समीकरण, जो वोट परंपरागत माने जाते हैं, मैक्सिमम डैमेज करने की बात कही जाए अगर इस लिहाज से नहीं देखा जाए कि उनचालीस में से जो भी सीटें कम हो रही तो NDA को ही नुकसान होगा, लेकिन उनचालीस में से जिन जिन सीटों पर आईएनडीआई के प्रत्याशी मजबूत हो सकते थे या मजबूत माने जा रहे हैं या उनका परंपरागत वोटर है वहाँ से सीट निकाल सकते हैं, वहाँ पर भी ये लोग हार जीत में अरंगा डाल सकते हैं, अंतर पैदा कर सकते हैं।
जी।
इसीलिए छोटे दल की भूमिका को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है, जो कि अब तक किया जा रहा है। और ये लोग बराबर कोशिश करते रहे हैं कि किसी न किसी अलायंस में इनको जगह मिल जाए। और ख़ास और बड़ी बात यह है कि इनमें से जो भी तीन चार दल हैं वो सबके सब, उन सबका सबका रुझान है आईएनडीआई की तरफ ही, चूँकि वो उसी बिरादरी की राजनीति करते हैं।
सर ये जो जी। तो सर ओवैसी की पार्टी की बात करें तो जिस तरीके से उन्होंने 20 उम्मीदवार को खड़े किए थे और फिर 2020 की बात करें तो, और उन्होंने पाँच सीटों पर जीत दर्ज की थी।
2020 के बाद। जी
हालांकि चार जो सीटें हैं वो अभी तो आरजेडी के खाते में है, तो एक सीटें जो है उनके जो विधायक हैं वहाँ से सीमांचल से, तो जिस तरीके से वहाँ का समीकरण क्या कहता है, सीमांचल का समीकरण क्या कहता है सर, जातीय समीकरण क्या कहता है?
जी अख्तरुल ईमान। हम्म। नहीं सी, नहीं सीमांचल का समीकरण कहता क्या है, वो ट्रेंड सेट सीमांचल हमेशा से ही महागठबंधन का या आरजेडी का गढ़ रहा है, कांग्रेस का गढ़ रहा है, ये सब कहा जाता था। एक समय में कांग्रेस का गढ़ रहा, बाद में आरजेडी ने उसमें सेंध लगाई। अब लास्ट टाइम में ओवैसी ने सेंध लगा दी। मुस्लिमों का वोट बैंक है जो ओवैसी के कहने पर ट्रांसफ़र होता है, इसको 2020 के चुनाव में उन्होंने साबित कर दिया, सिद्ध कर दिया।
जी।
20 में से पाँच सीट स्ट्राइक रेट समझ रही हैं कितना, पहली बार, दूसरी बार 2015 के विधानसभा चुनाव से दूसरी बार उन्होंने अपने उम्मीदवार उतारे थे, ये सफलता मिली थी। पप्पू यादव भी अकेले चुनाव लड़े थे 2020 में, उनको भी चार हज़ार, पाँच हज़ार, सात हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार इस तरीके से हर विधानसभा चुनाव में वोट मिले थे। वो सब अगर कैलकुलेट होता है तो एक पाँच से छः विधानसभा क्षेत्र होते हैं, एक लोकसभा क्षेत्र बनता है पाँच छः विधानसभा सीट को मिला करके। तो अगर पाँच पाँच हज़ार वोट ही कहा जाए तो तीस से पैंतीस हज़ार वोट उनके हो जाते हैं, ओवैसी का वोट हो जाता है। बहुजन समाज पार्टी का एक ठीक ठाक वोट है, तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार, चालीस हज़ार वोट वो ले आते हैं। मल्लाह समाज की राजनीति करते हैं मुकेश सहनी, बीस पच्चीस हज़ार वो ले आते हैं। तो ये लाखों में हो जाता है और इसको मिला दिया जाए तो। और किसी एक उम्मीदवार के पाले में जब आमने सामने की NDA और INDIA की लड़ाई हो, उसमें से कोई तीसरा और पचास हज़ार, साठ हज़ार, सत्तर हज़ार वोट भी काट लेता है तो जाहिर तौर पर बना बनाया समीकरण गणित बिगड़ सकता है इन लोगों का, जो भी ये दावा कर रहे हैं कि ये लोग कुछ नहीं है। तो अभी भी वक्त है, ये लोग रुझान दिखा भी रहे हैं कि INDIA में जा भी जाना भी चाहते हैं, लेकिन INDIA के लोगों की अपनी मजबूरी है, पहले से ही सीट का
तो सर 2000 जी 2020 की बात करें कि स्थापना किया गया था ग्रैंड डेमोक्रेटिक सेक्युलर फ्रंट की, उसमें तीन पार्टी थी, उपेंद्र कुशवाहा की, मायावती की और ओवैसी की पार्टी थी। और अब जाकर के ये कहा जा रहा है कि जो तीसरे फ्रंट की स्थापना हो सकती है और इसमें जो मुकेश सहनी के जुड़ने की संभावना है, पप्पू यादव की जुड़ने की संभावना है, और भी हम चाहेंगे कि और किस पार्टी का नाम आ रहा है सर?
वो वैसी हैं, बहुजन समाज पार्टी है, चार हम लोग बता भी रहे हैं, चार तो हैं ही, इसके अलावा और भी छोटे-छोटे दल हैं, क्षेत्रीय दल हैं जो कि उभरते जा रहे हैं, उसको भी शामिल किया जा सकता है।
जी। जी। हम्म। जी।
हो सकता है कि INDI और NDA में भी अभी जो फिलहाल दल हैं उनको वैसी सीटें उसको न मिले मन मुताबिक, तो वो भी उधर से टूट कर इधर आ सकते हैं। सबको सीट चाहिए ना, सबको जीतना है।
तो सर ऐसा लगता है कि अगर ये गठबंधन हो जाता है, इन लोगों का तीसरे फ्रंट की स्थापना हो जाती है, उसके बाद अगर INDI की तरफ से ऑफर दिया जाए, क्योंकि मुकेश सहनी तो लगातार निषाद आरक्षण की मांग करते हैं कि अगर निषाद आरक्षण उनको दिया जाता है, उनको सीट नहीं चाहिए, अगर आरक्षण उनको मिल जाए, तो अगर उनको आरक्षण का ऑफर दिया जाएगा तो क्या फिर वो गठबंधन तोड़ के जा सकते हैं?
बिल्कुल इसी उम्मीद में बैठे भी हैं और एक तरीके से राजनीतिक रूप से वो वार्न भी कर रहे हैं कि अगर आप लोग ने नहीं सुना, आप लोग नहीं बात माने तो हम यहाँ भी जा सकते हैं, तब आप लोगों को खामियाजा भुगतना पड़ेगा। वो बार बार बोलते ही आ रहे हैं। एक सौ चौंतीस सीटों की बात तो मैंने जो की, जो साठ सीट हरा सकते हैं, जिता सकते हैं, ऐसा कह भी रहे हैं। और इसमें भी कोई शक नहीं है कि ये लोग चाहे गठबंधन बना भी ले, थर्ड फ्रंट बना भी ले, लेकिन लास्ट टाइम में भी NDA या INDI से ऑफर मिलता है और सूट करता है इनको या उतनी सीटें मिलती है तो ये लोग ज़रूर लास्ट टाइम में भी तोड़ करके अगर अलायंस थर्ड फ्रंट बनता भी है तो भी उसमें जाना बेहतर मुफीद समझेंगे और सेफ समझेंगे अपने आप को। चूँकि दो ध्रुव ही मतलब दो ही धरा नज़र आ रहा है आज की तारीख में जो अलायंस बन रहा है या लोगों के बीच में जो मैसेज जा रहा है, या तो INDIA को सपोर्ट कीजिए या फिर NDA को सपोर्ट कीजिए।
जी। जी।
ये मैसेज अगर देने में कामयाब रहे ये दोनों एलआई, जब चुनाव प्रचार में जाएंगे कि बाकी सब वोट कटवा हैं तो इनको जो ये सोच रहे हैं वैसी सफलता न भी मिले, लेकिन सफलता तो ज़रूर ठीक है, हम मान रहे हैं कि सफलता नहीं मिलेगी, लेकिन खेल बना और बिगाड़ ज़रूर सकते हैं, इतना तय है।
जी। जी।
इसीलिए अभी तो कवायद चल रही है, कोशिश चल रही है, आने वाले दिनों में जैसे जैसे चीज़ें आगे बढ़ेगी वो भी हम लोग दर्शकों को बताएंगे। लेकिन फिलहाल पप्पू यादव, मुकेश सहनी हो, मायावती की पार्टी हो, ओवैसी की पार्टी हो, ये चार ऐसे दल हैं प्रमुख रूप से जो चाह तो रहे हैं INDIA में जाना, लेकिन अभी तक भाव नहीं मिला है।
जी। जी।
तो अब ये लोग अपना एक मोर्चा बनाने की कोशिश कर रहे हैं और मोर्चा बनता भी बनता है अगर तो जाहिर तौर पर NDA और INDIA तो खास तौर पर चूँकि ये इनके पास जो वोट बैंक है वो माना जाता है कि INDIA का के वोटर हैं, तो जाहिर तौर पर INDIA को नुकसान पहुंच सकता है।
जी। तो देखिए, चार ऐसे दल हैं जिनको किसी तरफ से भाव नहीं दिया जा रहा है। NDA तो पहले उनको भाव नहीं दे रहे हैं और INDA में वो शामिल होना चाहते हैं, लेकिन उनकी तरफ से भी अभी कुछ कहा नहीं जा रहा है। हमने बात की पप्पू यादव की, पप्पू यादव भी चाहते हैं कि उनको नए गठबंधन INDIA से बुलावा आए, लेकिन ऐसा कुछ होता दिख नहीं रहा है। जिस तरीके से मुकेश सहनी की अगर हम बात कर ले तो मुकेश सहनी भी निषाद आरक्षण की मांग कर रहे हैं और वो अभी यात्रा पर है, संकल्प यात्रा कर रहे हैं कि उनको अगर आरक्षण दिया जाता है तो वो आगे इलेक्शन में लड़ेंगे और अगर कोई उनको आरक्षण देता है तो वो उसके साथ गठबंधन करेंगे। तो हालांकि कहीं से भी उनको आरक्षण देता हुआ या फिर कोई पार्टी उनको मिलाना अभी तक नहीं चाह रही है। मायावती की हमने बात की और ओवैसी की पार्टी है। तो ये चार दल ऐसे हैं जो आने वाले समय में अपना एक पार्टी बना करके आने वाले समय में 2024 और 2025 लोकसभा चुनाव में इलेक्शन लड़ सकते हैं। और देखा जाए तो INDIA को नुकसान होता हुआ कहीं ना कहीं दिखाई पड़ रहा है। बहरहाल आगे क्या कुछ होता है हम आपको अपडेट देते रहेंगे। आप देख रहे थे IVTV, मनीषा, धन्यवाद।